E light study daily current affair की सीरीज में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे 14 मार्च 2022 के Himachal Pradesh राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय current affairs के बारे में। पहला प्रश्न है, ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था वाला भारत का पहला राज्य कौन बनने जा रहा है? तो इस राज्य का नाम है महाराष्ट्र। काफ़ी महत्वपूर्ण स्टेट यदि आप हिमाचल के ये भारत के परिप्रेक्ष्य में बात करेंगे, और भारत का पहला राज्य बनने जा रहा है जिसकी जो इकॉनमी है वो ट्रिलियन डॉलर की होगी, तो आप इसे याद रखिएगा। और वर्तमान में देखिए <clears throat> ये चीज़ सुर्खियों में इसलिए है क्योंकि अभी बजट पेश किया जा रहा है विभिन्न तरह के राज्यों का भी। आपने यूनियन बजट देखा होगा, इकोनॉमिक सर्वे और <clears throat> Himachal Pradesh में बजट <clears throat> सरकार के द्वारा पेश कर दिया गया है। तो अब देखिए यहाँ के जो उप मुख्यमंत्री है उन्हीं के पास फाइनेंस डिपार्टमेंट है जिनका नाम है अजीत पवार, तो इन्हीं के द्वारा ये बजट प्रस्तुत किया जाएगा। ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। मछली उत्पादन बढ़ाने के लिए उड़ीसा सरकार का किसके साथ समझौता हुआ है? National Bank for Agricultural and Rural Development NABARD, जिसका नाम आपने सुना होगा, बहुत से एग्जाम में इसकी एब्रीवेशन भी पूछी जाती है। तो मछली उत्पादन को बढ़ाने के लिए उड़ीसा सरकार के द्वारा इनके साथ में एक समझौता भी किया है। यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम के लिए इसरो द्वारा कितने बच्चों का चयन किया गया है? देखिए बहुत ही इनोवेटिव कार्यक्रम है। यदि हम इसरो की तरफ से बात करें, यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम के अंतर्गत डेढ़ सौ बच्चों का चयन किया जाता है। ये एक अच्छी बात है। ये प्रश्न पहले भी एक बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? कैटलिन नोवाक का नाम आप याद रखेंगे। फर्स्ट कोई फीमेल जब भी कोई काम करती है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और हंगरी की देखिए पहली महिला राष्ट्रपति नियुक्त हुई है कैटलिन नोवाक, याद रखिएगा। भारतीय बीमा नियामक विकास प्राधिकरण का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? देवाशीष पांडा का नाम आपने सुना होगा। तो जो भारतीय बीमा नियामक विकास प्राधिकरण है उसका उन्हें अध्यक्ष बनाया गया है। किस संस्थान ने role of labour in India's development नामक पुस्तक का विमोचन किया है? तो श्रम और रोजगार मंत्रालय के द्वारा role of labour in India's development पुस्तक का विमोचन किया है। वैश्विक व्यापार में रूस के किस उत्पाद का योगदान सबसे अधिक है? जिसका सही उत्तर होगा क्रूड पेट्रोलियम। राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण निगम किस मंत्रालय के प्रशासनिक अधिकार क्षेत्र में कार्य करता है? तो फाइनेंस जो हमारी मिनिस्ट्री है, वित्त मंत्रालय है, उसी के अंतर्गत देखिए राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण निगम जो प्रशासनिक अधिकार क्षेत्र जो कार्य करता है, ये भी आपको याद रखना है। राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2022 की थीम क्या थी? Be the voice of new India and find solution and contribute to policy. Bharat की कौन से महिला बॉलर विश्व कप में विकेट लेने के मामले में संयुक्त रूप से प्रथम स्थान पर पहुंच गई है? तो उनका नाम है झूलन गोस्वामी। दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? यून सुक योल का नाम आपने सुना होगा, तो इन्हें दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का निबंध संकलन भारतीय संस्कृति के मानवीय जिजीविषा के लेखक कौन है? डॉक्टर अर्पणा द्विवेदी के द्वारा इसका लेखन किया है। <clears throat> आगे हम डिस्कशन करेंगे Himachal Pradesh के current affairs के बारे में। पहला प्रश्न है, ऊना जिला के हरोली उपमंडल के बाथू स्थित अवैध पटाखा फैक्ट्री में आग लगने से कितने व्यक्तियों की मृत्यु हुई है? देखिए 12 व्यक्तियों की यहाँ पे मृत्यु हुई है और नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने मुआवजा आदेश देने के आदेश दिए हैं। खंडपीठ ने मृतकों के परिवारों को 20 लाख रुपए, 50 फीसदी झुलसे कामगारों को 15 लाख रुपए और 25 से 50 फीसदी झुलसे कामगारों को 10 लाख, 5 से 25 फीसदी झुलसे घायलों को 5 लाख रुपए और साधारण प्रभावितों को 2 लाख रुपए मुआवजा देने के आदेश दिए गए हैं। और आपको ज्ञात होगा जो हमारे पुलिस निदेशक है वो भी वहाँ पे गए हुए थे, उनके द्वारा भी वहाँ पे निरीक्षण किया जा रहा है कि इस तरह की घटनाएं इस प्रदेश में क्यों हो रही है। तो यहाँ पे देखिए नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के द्वारा बड़ी रिलीफ दी गई है जिन लोगों की यहाँ पे इस पटाखा फैक्ट्री में जान गई थी। शिमला के किस स्कूल की सबसे ज़्यादा ट्यूशन फीस है? तो सेंट एडवर्ड स्कूल का नाम आपने सुना होगा। माननीय शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर के द्वारा विधानसभा में पटल पर जानकारी रखी गई है। काफ़ी महंगा स्कूल है सेंट एडवर्ड स्कूल यदि बात करें शिमला की। हिमाचल जनक्रांति पार्टी के अध्यक्ष कौन है? तो उनका नाम है सुभाष शर्मा। जैसे आपने देखा होगा पांच स्टेट्स में चुनाव हुए तो उसके बाद विभिन्न तरह के जो क्षेत्रीय राजनीतिक दल है, जैसे पंजाब में आपने देखा आम आदमी पार्टी की विक्ट्री हुई है, तो हिमाचल में भी इस तरह के जैसे गतिविधियां तेज हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए एक स्टेटमेंट दी गई थी हिमाचल जनक्रांति पार्टी के द्वारा युवाओं को इस बार ज़्यादा मौका दिया जाएगा। तो आप इस पार्टी के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है सुभाष शर्मा, याद रखिएगा। Himachal Pradesh के किस ब्लड सेंटर में प्रदेश का सर्वश्रेष्ठ <coughs> कंपोनेंट यूनिट का पुरस्कार जीता है? तो टांडा मेडिकल कॉलेज है। देखिए काफ़ी बेहतरीन कार्य कर रहा है। यदि आप बात करेंगे टांडा मेडिकल कॉलेज की, ठीक है, तो ये आप इसको मेमोराइज कर लीजिएगा। और टांडा मेडिकल आपका कांगड़ा जिला में पड़ता है, जो कि Himachal Pradesh का सबसे पॉपुलेटेड जिला है। Himachal Pradesh में दालचीनी की पैदावार बढ़ाने के लिए किस संस्थान का सहयोग लिया जाएगा? तो हिमालय जैव संपदा प्रौद्योगिकी संस्थान पालमपुर का सहयोग इसके लिए लिया जाएगा। इलाइट Study कोरोटिन वेबसाइट आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे होंगे, इस वेबसाइट पे जाइएगा। बहुत सी नवीनतम किताबें हमारी टीम के द्वारा लॉन्च की गई है, जो कि आपके लिए आने वाली विभिन्न तरह की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होगी। यहाँ पे जाइए, कोचिंग के ऊपर लाखों रुपए खर्च करने से अच्छा है कुछ अच्छी किताबों के साथ में नियमित रूप से अपनी पढ़ाई जारी रखिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.